नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हो अपना टेस्टेड यूट्यूब चैनल। तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ी खबर लेकर आया हूँ Indian navy M R double S S R भर्ती को लेकर। जैसे कि दोस्तों आपको मालूम होगा, कल या परसों की डेट में आप लोगों का ऑफिशियली जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है अगस्त बैच 2021 का। यहाँ पे दोस्तों एक बहुत ही अच्छी खबर है आप लोगों के लिए कि आप लोगों की वैकेंसीज रिलीज हो चुकी हैं, जिसके फॉर्म जल्द ही भरने वाले हैं। लेकिन दोस्तों साथ ही एक बुरी खबर भी आई है। हर एक अच्छी खबर के साथ एक बुरी खबर होती है दोस्तों। तो ये बैच का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसके फॉर्म अप्रैल से भरेंगे, पंद्रह दिन तक आप लोगों के फॉर्म भरे जाएंगे। इस नोटिफिकेशन के साथ दोस्तों बहुत सारे छात्रों की उम्मीदें टूट गई। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐसे छात्र जो कि ओवरेज हो चुके हैं, उन सभी लोगों के साथ बहुत ही बड़ा धोखा हुआ है। पूरी डिटेल में समझेंगे खबर को, आपसे गुजारिश होगा वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप सभी लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। और साथ ही दोस्तों एक बात और भी बताते हैं, हम लोग लगातार बताते आए हैं कि इंडियन नेवी में आपको किसी भी प्रकार का एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को मालूम चल ही गया होगा कि एज रिलैक्सेशन आपको यहाँ देखने को नहीं मिला। लगभग एक साल बच्चों का खराब हुआ और जो कि छात्र एक साल में दो मौके मिलते थे, तो कई ऐसे छात्र हैं जो कि बिना मौके के ही ओवरेज हो गए। जी हाँ दोस्तों, पूरी डिटेल में चर्चा करेंगे। उससे पहले फिलहाल आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों ने, ज़्यादातर लोगों ने देख ही लिया होगा, लेकिन फिर भी एक बार आप लोग देख लीजिए। यहाँ पर दोस्तों एक बात की गुजारिश और होगी, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें, चैनल सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए। तो दोस्तों आप लोग यहाँ आसानी से देख पा रहे होंगे, आप लोगों का फरवरी बैच का जो नोटिफिकेशन आने वाला था उसकी जगह पे अब डायरेक्ट अगस्त के महीने का जो बैच है वो जनरेट हो चुका है, जिसके अंतर्गत आप लोगों की भर्ती अब अगस्त बैच के अंतर्गत होंगी। यहाँ पे दोस्तों आप लोग वैकेंसी देख पा रहे होंगे, पहले से आप लोगों की जो वैकेंसी थी वो आप लोग यहाँ दे रखी है, डबल ए की 500 वैकेंसी और एसएसआर की यहाँ पे 2000 मिला के टोटल आप लोगों की 2500 वैकेंसी निकली है। जैसे कि हम लोग आपको लगातार बताते आ रहे हैं कि 2500 2500 करके आपकी वैकेंसी आने वाली है। बात करेंगे नवंबर बैच की वैकेंसी की, तो दोस्तों वो वैकेंसी खाली चली गई, उन वैकेंसी का कब फिल किया जाएगा वो तो बाद में देखा जाएगा। फिलहाल आप लोग सारी चीज़ें देख पा रहे होंगे दोस्तों, बारहवीं पास मांगा है, ए में आप लोगों को बारहवीं में साठ परसेंट के साथ पास होना चाहिए। एज की अगर हम बात करें तो दोस्तों एज आप लोग देख पा रहे होंगे एक फरवरी 2001 से लेकर इकतीस जुलाई 2004 के बीच में आप लोग की एज लिमिट मांगी गई है, जो कि हमारी ओर से लगातार आपको एक महीने पहले ही बता दी गई थी। तो आप लोगों ने अगर वो वीडियो देखी होगी तो आपको मालूम चल गया होगा कि चैनल पर आपको सही न्यूज़ प्राप्त हो रही है। यहाँ पर दोस्तों सैलरी तो आप लोगों को मालूम ही होगी, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। दोस्तों जो भी लोग मेरे ये ओवर एज हुए हैं इससे, तो आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि सर हम ओवर एज हो चुके हैं, तो हम कुछ कोशिश करेंगे कि आप लोगों के साथ कुछ फ़ायदा हो सके, सरकार तक बात पहुंचाएंगे आप लोगों की कि सर आप लोगों को भी मौका मिलना चाहिए। रिटन एग्जामिनेशन, फिजिकल वगैरह सारी इन्फॉर्मेशन वही है जो हर साल आप लोगों की रहती है। तीस अप्रैल आपकी लास्ट डेट है दोस्तों अप्लाई करने की, आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे last date of online application आप लोगों का है तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पे दोस्तों डेट बढ़ने की संभावना है क्योंकि काफ़ी जगह पर लॉकडाउन की स्थिति बनी हुई है। वहीं पर दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो फॉर्म भरे जाएंगे वो आप लोगों के कॉमन सर्विस सेंटर यानी कि सीएससी से भरे जाएंगे, जो कि आप लोगों का फिक्स साठ रुपये का प्लस आप लोगों को जो जीएसटी का चार्ज होगा वो लिया जाएगा, यानी कि आपको यहाँ पे फॉर्म फीस में भी कटौती की गई है। उसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे छब्बीस से लेकर तीस अप्रैल तक यानी कि मात्र पाँच दिन तक आप लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे। परेशान मत होइए दोस्तों, डेट इसकी बढ़ सकती है। फिलहाल हम आपकी ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए भी एक वीडियो लेकर आएंगे जहां पे आप लोग घर बैठे बैठे ही अपने फॉर्म भर पाएंगे। ये है दोस्तों पूरा नोटिफिकेशन कि आप लोगों की डबल ए एस एस आर की वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। जो लोग इंतजार कर रहे हैं तैयारी में लग जाइए दोस्तों, पेपर कभी भी हो सकता है। फॉर्म छब्बीस से लेकर तीस तारीख तक भरे जाएंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एज लिमिट को लेकर, एज लिमिट में छूट क्यों नहीं मिली। तो दोस्तों यहाँ पे आपको नवंबर बैच, उसके बाद आपको फरवरी बैच, दो बैच आप लोगों की मिस कर दिए, जिसके अंतर्गत काफ़ी छात्र होंगे जो एक साल से ज़्यादा उनका इंतजार हो गया और वो ओवरेज हो चुके हैं। तो ऐसे छात्रों को फ़ायदा मिलना चाहिए कि नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे गवर्नमेंट ने सभी छात्रों को एक समान मानते हुए वर्तमान कंडीशन को देखते हुए आप लोगों का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया, जिसके अंतर्गत इकतीस अगस्त सॉरी इकतीस जुलाई को आप लोगों की डेट ऑफ बर्थ की कैलकुलेशन की गई, जो कि सभी लोगों के लिए समान है। लेकिन दोस्तों उन लोगों का क्या जो ओवरेज हो गए उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान है, क्योंकि अगर वैकेंसी नवंबर में आती है फरवरी में आती तो वो लोग भी एप्लीकेबल हो सकते थे। आप लोग हमें दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है क्या। और दोस्तों एक बात की गुजारिश और होगी, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें।